नमस्काइक दोस्तर वूटरी व्लाइट वॉडों के विडियो अब स्वागत है मैं हुआ रहता है. आपके दोस्त में कहाँ जो आपके पास आएक नए वीडियो के साथ आज वीडियो में दोस्तों हम योग फूगरी प्लगिन का यूज करके और full gallery plugin के साथ lightbox को हम लोग कैसे integrate करते हैं और एक बहुत अच्छा सा effect कैसे लाते हैं उसे भी हम देखेंगे तो ये वीडियो काफ़ informatic, knowledgeable and entertaining होने वाले ये इस वीडियो को पूरे end तक जरूर देखना तो चले दोस्तों वीडियो में करते हैं उससे पहले अगर आप इस चैनल पे नए आये हैं तो कमें को सब्सक्राइब करके बैल आगर को दबा लें ताकि हमारी चैनल पर आपने वीडियों की नोडियों साब को हमें ऐसा मिलती रहे चो सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे सम्झेड करेंगे उसके बाद फिर उसमें लाइट एटक को हम इंटिगरेट करेंगे ठोल्ए क्तु चैनल करेंगे में इसरु ग्रॉकारी को सबेस्ता ल Minh करेंगे फू गालरी जो है best wordpress गालरी plugin फू गालरी इसे बस simply हम यहाँ पर install नाव पर click करेंगे और इस plugin को हम install कर लेंगे जैसे यह plugin आपका complete install हो जाएगी उसके बाद फिर इस plugin को हमें active करनी होगी उसके लिए simply हम यहाँ से activate पर click करेंगे activate पर click करते ही यह plugin हमारा active हो जाएगी जैसे यह plugin active हो जाएगी उसके बाद फिर हम यहाँ से skip now पर click करेंगे और इसे skip कर देंगे उसके बाद देखिए फू गालरी का left side में आपको एक option मिल रहा है तो इस फू गालरी के नीचे हमें एक option मिल रही है add gallery मतलब होग आपका जो images होगी वो images के thumbnail का size क्या होगा तो by default यहाँ पर 150 150 है आप इसको कम या ज्यादा भी कर सकते हैं mobile layout मतलब mobile में अगर आपका website open होगी तो यहाँ पर images कितने column में आएगी one column two column three column आप यहाँ पर अपने according use कर सकते नीचे अगर हम आते हैं तो नीचे देखिए हमें यहाँ पर एक option मिलेगी light box अब light box में drop down है जैसे इस पर हम प्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए full gallery आपको दो light box यहाँ पर recommend कर वही है first one is full gallery pro light box then second one full box आप दोनों में से किसी भी light box को यहाँ पर यूज कर सकते हैं अभी यह दोनों ही यहाँ पर not installed आ रहा है यानि यह light box effect अभी काम नहीं करेगी तो as it is हम इसे नन ही रहने देते हैं अब यहाँ से हम ऊपर आते हैं यहाँ पर आपके gallery के appearance related settings मिल जाएगी सो हमने यहाँ पर क्या करना है कि round corner को हम यहाँ से small कर लेते हैं ड्रॉप सैटों भी आप यहाँ से सकते हैं ओके तो आप यहाँ पर loading icon मतलब आपका जो image load होगी तब आपको कौन से icon चाहिए सो हमने यहाँ पर इस option को select कर लिया उसके नीचे हमें और भी option फिल जाते है से रिलेटेट लाइक लाइट बॉक्स है हवर एफेक्ट है आप अपने हवर एफेक्ट भी यहाँ पर दे सकते हैं तो इतना हमने यहाँ पर सेटिंग किया उसके बाद फिर हम नीचे आएंगे नीचे आने के बाद हमें यहाँ पर अब गैलरी में images को लोड करनी है तो उसक पटन के बाद नीचे हमें add media का बटन मिलेगी सिंपली हम इस पर क्लिक करेंगे क्लिक करते ही यह सारा मीडिया जो है एड हो जाएगे हमारे गैलरी में अब इतना हो जाने के बाद अब हम उपर आएंगे और यहां से हम publish पे क्लिक करने के बाद नीचे आपको गैलरी का एक short code मिल रहा है आप इस short code को यहां से copy करेंगे तो short code हमने यहां से copy कर लिया अब आपको जिस भी page में full gallery को display करानी है उस page में चले जाना है तो हम यहां पर क्या करेंगे all pages में आएंगे already हमने page यहां पर create किया हुआ है gallery नाम से तो उसी में हम सारे चीज़ों को display कराइंगे तो हम यहां पर gallery को edit करेंगे edit करने के बाद हम यहां से scroll करके नीचे आ जाब हम यहां से block add करते हैं हम यहां पर दे देते हैं heading to gallery उसके बाद फिर हम यहां से enter करते हैं and then यहां पर जो short part हमने copy किया था उसे paste कर देते हैं अब हम अपडेट पे क्लिक करेंगे अपडेट करने के बाद अब हम जाते हैं वापस अपने वबसाइट में और यहां से हम गालरी को ओपेन करते हैं सो गैलरे पीजorship हमारा यां हो जाएगी और उस image को भीव कर पाएंगे यहां पर एक problem है problem क्या है कि जैसे हम image पूरे के पूरे website को हमारा overlay कर गई हमारा website पीछे गायव हो गया और image आ गया गई अब यह जो problem है इस problem को हम यहां से दूर करेंगे जिसके लिए हमें ज़रूरत है lightbox की अब चलिए हम देखते हैं कि कैसे फू गालरी के साथ lightbox को हम यहां पर integrate करेंगे तो हम यहां पर क्या करेंगे बैक आ जाते हैं वापस जाते हैं अपने dashboard में और dashboard में वापस आने के बाद एक plugin यूज़ करेंगे तो हम यहां पर जाएंगे प्लगिन बाले option में add new में और यहां पर हम search करेंगे फू बाक्स उसके बाद देखें यह जो plugin हमारे सामने आया इसे जस्ट हमें install करना है इंस्टॉल करने के बाद यहां से active कर दी है अब यहां पर एक दिखान रखिएगा कि जब आप फू बॉक्स को आप यूज़ करेंगे उससे पहले फू गैलरी प्लगिन आपका active होना चाहिए अगर आपका फू गैलरी यह प्लगिन आपका active हो जाएगी अब आपको कुछ नहीं करना है वापस जाना है फू गैलरी वाले प्लगिन में यहां पर आने के बाद वापस आपको अपने फू गैलरी को edit करना है और edit करने के बाद यहां से हमें lightbox को select करना है so हम यहां से थोड़ा scroll करेंगे अब यहां पर lightbox का option में आप drop down से यहां पर full box को select करेंगे अभी देखें यहां पर full gallery pro lightbox not installed है but full box यहां पर installed है so simply हम यहां पर full box को select करेंगे उसके निचे हमें option मिल जाती है spacing यहाँ पर मतलब आप एक image और दूसरे image के बीच कितना space रखना चाहते हैं alignment आखा option मिल जाता है आप यहाँ से alignment भी set कर सकते हैं simply आप यहाँ से update पर click करेंगे और update पर click करने के बाद वापस आएंगे हम अपने website में और यह website को हम reload करेंगे जैसे हमारे website यहाँ पर reload हो जाएगी उसके बाद फिर हम click करेंगे जिस भी image पर चाहिए click कर सकते हैं click करेंगे तो देखें यहाँ पर यह image पूरा का पूरा website को overlay नहीं किया यह box में open हो गई और that is light box यह है light box यहाँ पर हम option मिल जाती है right आने का यानि next आने का यहाँ से option मिल जाती है previous जाने का और यहाँ से option मिल जाती है से cross करने का मतलब light box का use करके हम किसी भी image को यहाँ पर zoom करके देख सकते हैं बट वो image हमारे website को पूरा का पूरा overlay नहीं करेगी तो इस तरह से हम food gallery के साथ light box को integrate करते हैं और एक बहुत ही attractive साथ gallery हमें यहाँ पर मिल जाती है so hopefully यह वीडियो आप लोग के लिए informative ही रहा आपको पता चला कि food gallery को कैसे use करना है food gallery के साथ light box को कैसे हम integrate करते हैं और बहुत ही attractive यहाँ को भी सब्सक्राइब करके बैल आग कर दब लें तो मिलते हम दोस्ता आप सेखेले वीडियो में तो बाबाय आड टेक केर